Jai Sai Ram everyone, welcome to मेरे साई। आशा करती हूँ बाबा के आशीर्वाद से आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे मेरे साई परिवार और मेरे साई परिवार के सभी सदस्यों को करती हूँ मैं हार्टिली वेलकम। आज आप सभी के साथ मैं शेयर करूँगी फिर से UDI से जुड़ा हुआ तीन अनुभव और पहला अनुभव हमारे साथ शेयर करती हैं अनीता जी। मैम बताती हैं गुरुवार का दिन था और इनका फ़ोन सुबह से अब नॉर्मल बिहेव करने लगा। ऐप्स अपने आप खुल रहे थे। अगर मैम कोई स्पेसिफिक ऐप खोल रही थी तो दूसरा ऐप खुल रहा था। व्हाट्सएप अगर मैम खोलती तो ऑटोमेटिकली कॉन्टैक्ट्स पर मैसेज जा रहे थे। एक बार पहले भी ना सेम हुआ था, तो इन्होंने अपना फ़ोन सर्विस सेंटर पे दिया था। तो शॉपकीपर ने कहा था कि अगर दोबारा ऐसा होता है तो फ़ोन आप ऑफ़ करके ऑन कर देना, फ़ोन नॉर्मल फंक्शन करेगा। तो मैम को ये बात याद था और वो क्या करती है ना, फ़ोन को ऑफ़ करके ऑन करती हैं। ठीक है। अब ग्लोबल महापारायण से भी मैम जुड़ी हुई है। हर थर्सडे दो चैप्टर्स पढ़ के सबमिट करना पड़ता है व्हाट्सएप ग्रुप में। मैम वो भी नहीं कर पा रही थी क्योंकि चैप्टर्स एंटर जब करने की वो कोशिश करती तो ऑटोमेटिकली इमोजीज टाइप होता। मैम परेशान हो गई थी। इस बीच वो अपने घर का काम करती हैं। ठीक है, जैसे कि बच्चे को स्कूल भेजना, टिफ़िन रेडी करना, घर का काम करना, खाना पकाना, मैम सब कुछ करती है। फिर फ़ोन को एक बार ऑफ और ऑन करती है, पर फ़ोन एबनॉर्मली ही बिहेव कर रहा था। ठीक है, मैम इसके बाद मेमोरी क्लियर करती है, कुछ फ़ोटोज़ डिलीट करती है ताकि फ़ोन नॉर्मल फंक्शन करे, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। ठीक है, सारा दिन मैम अपना फ़ोन कई बार ऑफ और ऑन कर चुकी थी, पर कोई रिज़ल्ट, कोई फ़र्क नहीं पड़ा और मैम बहुत गुस्सा हो गई थी, परेशान हो गई थी कि फ़ोन कैसे ठीक होगा। तभी इनको याद आया कि इस चैनल में, मतलब मेरे साई चैनल में मैंने एक अनुभव शेयर किया था कि डिवोटी का लैपटॉप ख़राब हो गया था और डिवोटी ने जब UDI लगाया लैपटॉप में तो लैपटॉप ठीक हो गया था। अब UDI से रिलेटेड मैंने बहुत सारे अनुभव इस चैनल पे शेयर किया है, आप सब चाहें तो जाके चेक कर सकते हैं। तो मैम फ़ोन को बाबा के पास ले जाती हैं और उनके पास रख देती हैं और फिर एक चुटकी UDI फ़ोन पे छिड़क देती हैं और बाबा को कहती है कि बाबा अब जो करना है ना आप ही करो, मैं फ़ोन आपके पास रख के जाती हूँ, सुबह से बहुत वक्त मैंने बर्बाद कर दिया है इसके पीछे, अब आप ही इसे ठीक करो। मैम ये बोलकर UDI लगाकर फ़ोन को बाबा के पास छोड़ के जाती हैं। फिर मैम नीचे गई। कुछ देर बाद जब मैम फिर से ऊपर आई और फ़ोन को चेक करती हैं तो फ़ोन ठीक हो चुका था और मैम बताती हैं आज भी फ़ोन ठीक है, UDI लगाने के बाद सर्विस सेंटर पे ले जाने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो ये था इनका पहला अनुभव कि कैसे फ़ोन पर UDI छिड़कने पे फ़ोन नॉर्मली बिहेव करने लगा। अब सुनाती हूँ इनका दूसरा अनुभव, बहुत ध्यान से सुनिए।
तो मैम रात को रोटी बना रही थी, तवा बर्नर पे, बर्नर के ऊपर में था और गरम तवे के एकदम पास इन्होंने ना स्टील का एक प्लेट रखा था ताकि रोटी बनाकर डायरेक्ट वो प्लेट पे रख, रख पाए। रोटी बनाएंगी और प्लेट पे रखेगी, इसीलिए एकदम गरम तवे के पास इन्होंने स्टील का एक प्लेट रखा था और प्लेट भी गरम तवे के कांटेक्ट में था, तो ऑब्वियसली प्लेट गरम हो चुका था। ठीक है, रोटी बनाने के बाद मैम ने प्लेट को जब पकड़ा तो ऑब्वियसली इनका हाथ जल गया। ठीक है, अब गरम कढ़ाई करची को बाय मिस्टेक हम अगर पकड़ते हैं तो एक्सपीरियंस हम सभी को है जो हम किचन में जाते हैं कि जलन कैसा होता है, है ना। तो हाथ जलने के बाद मैम डायरेक्ट हाथ में ऊदी लगाती है, पर जलन से राहत नहीं मिलता है। फिर मैम एक मिनट अपना हाथ रनिंग वाटर के नीचे रखती हैं, पानी से जैसे ही मैम हाथ हटाती हैं फिर से जलन शुरू। और ये जलन ना इनके सर पे चढ़ रहा था, मतलब सर तक इनका वो, अ, बर्निंग सेंसेशन चढ़ रहा था, तो उनको ना बहुत अनईजी लग रहा था, बहुत पेन में थी। तो मैम फिर से ऊदी लगाती हैं और बाबा को पुकारती हैं कि बाबा ये जलन मुझसे और बर्दाश्त नहीं होता, आप कृपा करो बाबा, मुझ पे रहम नज़र करो। और मैम फिर से ऊदी लगाती हैं और फिर से अपने काम पे वो लग जाती हैं। दो मिनट बाद जब वो सब्जी काट रही थी, अचानक उनको रियलाइज़ हुआ कि हाथ का जो जलन था ना वो ऊदी लगाने के बाद एकदम गायब हो गया। ऐसा गायब हुआ कि मानो हाथ जला ही नहीं था, कंप्लीट रिलीफ मिल चुका था जलन से। अब देखिए, किचन में काम करते वक्त जिन्होंने बाय मिस्टेक गरम करची, तवा, कढ़ाई छू लिया है वो जानते हैं कि जलन कैसा होता है। और ये जलन बहुत देर तक रहता है। ठीक है, वो जले हुए हाथ से, आ, मैं ये नहीं कहती कि पूरा सीवियर बर्न हो गया, पर गरम किसी यूटेंसिल्स को अगर आप छू लेते हैं बाय मिस्टेक तो वो जो झनझनाहट, वो जो जलन होती है ना, वो काफ़ी देर तक लास्ट, आ, करती है। और उस हालत में आप गैस के सामने अगर जाएं भी ना तो वो जलन और इंटेंस हो जाता है, है ना। पर यहाँ क्या होता है, मैम का हाथ जलने के बाद मैम पहली बार ऊदी लगाती हैं, फिर, अ, असर नहीं होता तो हाथ रनिंग वाटर में रखती हैं, फिर भी जलन जब बहुत ज़्यादा बढ़ गया, बाबा को जब पुकार के ऊदी लगाती हैं तो देखिए मैम बताती हैं दो मिनट बाद ही इनका जलन गायब ही हो गया। ऐसा गायब हुआ कि मानो हाथ जला ही नहीं था। तो ये है ऊदी की महिमा। मैम आपको बहुत बहुत धन्यवाद इतना प्यारा प्यारा दो अनुभव हमारे साथ शेयर करने के लिए। और आइए मेरे साई परिवार, सुनाती हूँ आप सभी को तीसरा अनुभव। ये अनुभव जिनका है वो रहना चाहती हैं अनोनिमस, मैम दिल्ली से हैं। मैम बताती हैं इनकी एक बेटी है, उम्र पंद्रह साल है। एक दिन अचानक शाम के आठ बजे इनके बेटी के पेट में होने लगा दर्द।
अब दर्द धीरे धीरे बढ़ने लगा और बहुत सीवियर हो गया और इनकी बेटी वॉमिट करने लगी। सर काम से आउट ऑफ स्टेशन थे और मैम अपनी बेटी के साथ घर में अकेली थी। रात के दस बज चुके थे तो मैम ने बाबा की ऊदनी अपनी बेटी के सर पे और पेट में लगाया, पर फिर भी ना कोई राहत नहीं मिला उनकी बेटी को। फिर से इन्होंने ऊदी लगाया और कुछ देर बाद इनकी बेटी ने फिर से वॉमिट किया। मैम ओम साई राम ओम साई राम बोलती गई, यानी बाबा का नाम जाप करती गई और फिर से प्रार्थना की कि साईं मेरी बेटी को लेकर मैं घर में अकेली हूँ, आप ही इसके माँ हो और पिता भी आप ही हैं साईं, आप रक्षा कीजिए मेरी बच्ची की। और इसके बाद आधे घंटे तक इनकी बेटी आराम से सोई। फिर आधे घंटे के बाद उठकर वॉमिट की। अगले दिन इनकी बेटी का अकाउंट्स एग्ज़ाम था तो मैम ने पेट दर्द की दवा दी थी पर दवा से कोई असर नहीं हुआ, ठीक है। तो फिर से मैम ने ऊदी लगाया बेटी के सर पे और ओम साई राम ओम साई राम का जाप करने लगी एंड फाइनली दर्द रिड्यूस हुआ और उनकी बेटी चैन की नींद सो गई। मैम बताती हैं कि बचपन से ही जब इनकी बेटी को कुछ भी प्रॉब्लम हुआ, कुछ भी हेल्थ इश्यूज़ हुआ, मैम ने ना बाबा को पुकारा और बाबा दौड़े आए और इनकी बेटी को तुरंत ठीक कर दिया। ना ये अनुभव जो सुन रहे हैं, जो जिन्हें ऊदी के बारे में ज़्यादा पता नहीं है या फिर पता है, तो इस अनुभव में आपने सुना कि मैम ने पहले ऊदी लगाया, कोई असर नहीं हुआ, फिर सेकेंड टाइम लगाया, फिर भी वो वॉमिट करती रही, फिर थर्ड टाइम लगाया ऊदी, तब जाके इनकी बेटी को राहत मिला। तो ये सब जब आप सुनते हैं, प्लीज़ मन में ये धारणा मत रखिए कि एक बार ऊदी लगाने से तो कोई चमत्कार नहीं हुआ, दो तीन बार अप्लाई करना पड़ा। ये धारणा मन में ना मत रखिएगा। देखिए मैम के पास डॉक्टर नहीं था, मतलब मैम रात के दस बज बज चुके थे, मैम डॉक्टर के पास नहीं जा सकी। तो मैम ने किसको पुकारा? बाबा को। मैम ने क्या किया? बाबा का नाम जाप किया, ओम साई राम ओम साई राम, मैम जाप करने लगी, राइट। और मैम ने दवा दी थी अपनी बेटी को पेट दर्द का, पर उससे भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फ़ायदा किससे हुआ? ऊदी लगाने के बाद ही, बाबा का नाम जाप करने के बाद ही उनकी बेटी चैन की नींद सोई, पेट जो दर्द था वो रिड्यूस रिड्यूस हुआ ऊदी से, राइट। तो ऊदी की महिमा, ऊदी की शक्ति, बाबा की कृपा, इसके बारे में हम क्या ही कह सकते हैं, जितना कहे उतना कम। तो आप सभी से इतना ही कहूँगी कि विश्वास रखना बाबा पे, बाबा की ऊदी पे बहुत ज़रूरी है। मैम आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ इतना सुंदर सा एक अनुभव शेयर करने के लिए। और मेरे साई परिवार, आप सबसे यही कहना चाहूँगी कि अगर ये अनुभव आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सबके साथ ना साईं की महिमा बांटिए। ये कलयुग है, हम लोग तो घर घर जाके कीर्तन नहीं कर पाते हैं, है ना। तो जब आप प्रचार करते हैं साईं महिमा, कैसे ये वीडियो को शेयर करते हैं किसी साईं भक्त के साथ या फिर आ, किसी के साथ, आ, तो ना आप ऐसे बाबा की महिमा प्रचार करते हैं। तो मैं बार-बार कर रही आ, कहती हूँ कि प्रचार कीजिए साईं महिमा, क्योंकि इससे आप बाबा की सेवा करते हैं, ठीक है। और अगर आप भी अपना अनुभव मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप जानते हैं आपको क्या करना पड़ेगा। आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, Instagram पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर में भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा email ID, Instagram account ID और व्हाट्सएप नंबर तीनों ही डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। अगर अभी तक जुड़े नहीं हैं मेरे साईं परिवार के साथ, यानी अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मिलती हूँ बहुत जल्दी एक नए साई अनुभव के साथ। टिल then, जय साई राम।